बिस्मिल्लाहिर्म्री रहीम अस्सलाम अलेकूं आज हम बनाएंगे रमजान स्पेशल किश्मिश की खट्टी मीठी तीखी चत्नी इसके लिए हमने एक कटोरी किश्मिश लिया था इसको हमने रात में भिगा के रखा है यह अच्छे से फूल गया है कि इनको हम एक सिजार में डाल देते हैं सबसे पहले कि बिस्मिल्लाहिर्म अब थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम पीश लेंगे और यह देखिए हमने किश्मिश को महीन सा पीश लिया है इधर हमने एक मुठी भरके इमली लिखती इसको हमने रात में भिगा दिया था इसका हमें पर्प निकालना है किश्मिश में इतने जादा खटास नहीं होती तो थोड़ा सा इमली का पर्प भी डालेंगे अच्छे से इसको हम मिश्क लेते हैं पानी में और अब हम किमली के पर्प को इसे में छान लेते हैं और इदर हमने एक भगोना रखा है त्राइपैन हमने फिलेम को आउन कर दिया है इसमें हम थोड़ा सा रिफाइन ओल डालेंगे इसको गरम होने देते हैं और हमारा गरम हो गया है इदर हमने सौफ और कलोंजी लिए है थोड़ी थोड़ी सी है ये इसको डाल देंगे अब इसमें हम इसमीं जाए देंगे जब पल्प हमने बना के रखा था है अब हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर है रेट चिली पाउडर इसको डालेंगे आप कुटी हुई सोखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं चिली फ्लैक्स सॉल्ट है इसको भी डालेंगे हाफ टी स्पून काला नमक है थोड़ा सा इसको भी डालेंगे और यह और इंग फूट कलर है को डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे अब इसको हम पकाएंगे और यह देखिए यह अच्छे से वह आयल हो चुका है यह पक रहा है अब हम इसमें एक कटोरी शक्कर है इसको डाल देंगे अब फिर इसको हम पकने देते हैं अब इसको हम पकने देते हैं और ये पूरे महीने रमजान में चलेगा, नेबू डाल देंगे, और ये देखिए हमारी चटपटी से किश्मिश की चटनी प्रेडी हो गई है, अब फ्लेम को हम आफ कर देते हैं और इसको हम निकाल लेंगे, अब ये ठंडी हो जाएगी तो और ज्यादा थिक हो जाएगी गाड़ी हो जाएगी, ये चहाएगी, ये जी की, ये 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 की ये ये की, लाफीज